दूरदर्शन के खेती बाड़ी कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज का जो विषय है च्यूरा, इंडियन_बटर_ट्री। और आज हमारे बीच जो एक्सपर्ट हैं वो डॉक्टर बीपी नौटियाल हैं, जो पूर्व जनरल मैनेजर हैं नाबार्ड के और वनस्पति शास्त्री हैं, प्रोफेसर रहे हैं वनस्पति विज्ञान के, और उनका बहुत बड़ा अनुभव है यहाँ की वनस्पति के अध्ययन में। आज हम एक ऐसे विषय पर आपके सामने वार्ता करने जा रहे हैं जो बड़ा महत्वपूर्ण पौधा है, वह यहाँ की वनस्पति है उत्तराखंड की, वह है च्यूरा। तो डॉक्टर नौटियाल, पहले आप ये बताइए कि च्यूरा आखिर है क्या?
सर्वप्रथम तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आपने यहाँ आने का निमंत्रण दिया और इस महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा का की शुरुआत की। वास्तव में च्यूरा, जिसे अंग्रेजी में इंडियन_बटर_ट्री कहते हैं, संस्कृत में इसे इगुंदी कहते हैं, आम बोलचाल की भाषा में इसे कल्प वृक्ष भी कहते हैं, और बॉटनिकली इसके तीन नाम बदल गए। सबसे पहले बेसिया ब्यूट्रेसिया था, फिर डिप्लोनिमा ब्यूट्रेसिया हुआ, और फिर असेंडा ब्यूट्रेसिया इसका नाम हो गया, वैज्ञानिकों ने कि इसका नाम दे दिया। उसकी अलग-अलग वजह हैं, वो हम बाद को बताएँगे। परंतु ये वास्तव में एक पेड़ है, एक वृक्ष है, जो ख़ास तौर पे नेपाल और कुमाऊं के पाँचों पर्वतीय जनपदों में घाटियों में पाया जाता है। और इस वृक्ष के बीजों से, जिसलिए इसको इंडियन_बटर_ट्री कहा जाता है, इसके बीजों से तेल निकलता है और तेल निकलने के बाद ये तुरंत घी में बन, बदल जाता है, जो कि खाद्य तेल के तौर पर आज से नहीं सदियों से इस्तेमाल किया जा रहा है नेपाल में और जहाँ जहाँ ये उगता है कुमाऊं के पर्वतीय जनपदों में।
तो डॉक्टर नौटियाल जी बताइए कि च्यूरा का आखिर महत्व क्या है और ये इसकी जो अधिकता है वो कौन से जनपद में है और लोग इसका कैसे यूज करते हैं?
जी हाँ, जी हाँ। डॉक्टर साहब, सबसे पहली बात तो यह है कि जैसे हमने बताया, इसका नाम ही है इंडियन_बटर_ट्री। ये एक खाद्य तेल है और इसका महत्व तो इसी बात से बढ़ जाता है कि आज हम खाद्य तेलों का आयात कर रहे हैं। आज ही नहीं, हम पिछले पचास वर्षों से खाद्य तेलों का आयात कर रहे हैं भारतवर्ष में, क्योंकि भारतवर्ष में जो खपत है वो हमारे उत्पादन से ज़्यादा है और हम सत्तर प्रतिशत कुल उत्पादन का सत्तर प्रतिशत खाद्य तेलों का आयात करते हैं, जो 2011-12 में हम लगभग सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का खाद्य तेल बाहर से मंगवाते थे, आज वो दो लाख करोड़ के कीमत पर आ गया है। यानी कि हम दो लाख करोड़ खाद्य तेल का आयात सन 2020-21 में करेंगे। इस समय हम लगभग डेढ़ लाख करोड़ का आयात करते हैं। तो सबसे बड़ा महत्व तो इसका ये है। और दूसरा, ये वृक्ष है तो ये पर्यावरण मित्र है, जल और भूमि संरक्षण के लिए है। तीसरी जो इसकी सबसे बड़ी खासियत है, ये बहुत अच्छा चारा है। ये सदाबहार वृक्ष है जो घाटियों में पाया जाता है, लगभग एक हज़ार से लेकर के और चार हज़ार फीट तक की ऊंचाई में गर्म घाटियों में। तो आपका दूसरा प्रश्न था कि ये इसकी बहुलता कहाँ कहाँ है। जैसा कि मैंने बताया कि कुमाऊं के पांचों जनपद और उनमें से भी सर्वाधिक चंपावत और पिथौरागढ़ में ये पाया जाता है, जो काली और सरयू घाटी है हमारी, जहाँ साल और चीड़ के जंगल हैं, उन्हीं के साथ में ये भी पाया जाता है।
जी जी जी।
जी हाँ।
तो डॉक्टर नौटियाल जी, जो आपका रुझान हुआ कि च्यूरा के बारे में सोचने गए, वो कैसे हुआ और कैसे आपकी शुरुआत की कि हम च्यूरा को एक राज्य पे लाएं, लोगों को बताएं इसकी इकोनॉमी के बारे में, आ, इसका रुझान आपको कैसे हुआ?
जी हाँ। हाँ। जी हाँ। वास्तव में जब हम नाबार्ड के मुख्य कार्यालय बॉम्बे में थे तो उस समय हम पॉलिसी विभाग में थे, जिसे नीति विभाग कहते हैं, नीति विकास विभाग, डेवलपमेंट पॉलिसी डिपार्टमेंट।
ओके।
और ये चर्चाएं हमेशा चलती हैं कि नाबार्ड का मुख्य कार्य है ही कि हम किस प्रकार से ग्रामीण क्षेत्रों में और ग्रामीण निवासियों की आर्थिक स्थिति को सुधार सकें।
जी।
और क्योंकि जैसा मैंने कहा है कि हमें दलहन और तिलहन में हम आयात करते हैं, ख़ासतौर पे तिलहन में, तो ऐसे कौन से विकल्प हो सकते हैं कि हम अपना उत्पादन यहीं करें। वैसे तो दो प्रकार की फसलें होती हैं तिलहन की, एक तो वार्षिक फसलें हैं
जी। हम्म।
जैसे मूंगफली हुआ, सरसों हुआ, सूरजमुखी हुआ, इस प्रकार सोयाबीन है, तो उनमें तो हमें बहुत बड़ा एरिया चाहिए, क्षेत्रफल चाहिए और सिंचाई भी चाहिए, तो उसका एक्सपेंशन होना, उसका फैलाव होना तो इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं है, परंतु विकल्प के तौर पर कुछ तैलीय वृक्ष हैं जिनको हम अंग्रेजी में बोलते हैं ट्री बॉर्न ऑयल सीड्स।
ओके,
तो कुछ खाद्य तेलों का उत्पादन करते हैं, कुछ अखाद्य तेलों का उत्पादन करते हैं। अखाद्य तेल तो इंडस्ट्रियल यूज यानी कि औद्योगिक उत्पादन में चले जाते हैं, पर खाद्य तेल हमारी एक अनिवार्यता है, एक आवश्यकता है। अब खाद्य तेलों में या तो हमारे पास नारियल है, कोकोनट, पाम ऑयल है, या तो हमारे देश में जो कोस्टल एरिया है, हमारे समुद्री क्षेत्र है, आंध्र प्रदेश हुआ, केरल हुआ, तमिलनाडु, वहाँ पे भी पाम ऑयल है, वहाँ कोकोनट भी है।
ठीक हो
परंतु पर्वतीय क्षेत्रों में खाद्य तेलों में एकमात्र सिर्फ च्यूरा ही है। और क्योंकि मैं वनस्पति शास्त्र रहा हूँ, रेफरेंस हमने देखे हैं कि ये हमारे नेपाल में और कुमाऊं, UTTARAKHAND के कुमाऊं क्षेत्र में बहुतायत में पाया जाता था और इसका सदियों से उपयोग होता आ रहा है। तो तब हमने ये सोचा, नाबार्ड के प्रबंधन ने, क्यों नहीं इस पर एक अध्ययन किया जाए और इसकी उपयोगिता के बारे में सारी सूचनाएं जुटाई जाए। तो हमने 2003 में एक अध्ययन पिथौरागढ़ और चंपावत और कुमाऊं के अन्य जनपदों में किया। तो मालूम हुआ कि वहाँ पर लगभग आज भी, यद्यपि विलुप्त होते जा रहे हैं, क्योंकि ये बहुत अच्छी चारा पत्ती है, इसलिए इसकी वजह से इसका दोहन होता चला गया और इसकी उत्पादन क्षमता कम होती गई। और जो पहले बहुत सघन जंगल हुआ करते थे कुमाऊं में, वो अब सिमट करके मुश्किल से बागेश्वर, चंपावत और पिथौरागढ़ तक ही सीमित रह गए। तो हमारा अनुमान है कि पचास हज़ार वृक्ष तो अभी भी हैं। मैं 2003 या 4 की बात कर रहा हूँ, तब हमारा अनुमान था पचास हज़ार वृक्षों का पूरे कुमाऊं में।
गया। पूरे कुमाऊं में।
और उसका जो हमने पोटेंशियल देखा कि उसमें कम से कम हमारे पास 50 क्विंटल तक, मात्र 50 क्विंटल तक की घी की वार्षिक उत्पादन क्षमता है। अब जब हम 50 क्विंटल जो हमारे दिमाग में आया, क्योंकि ये एक रिन्यूएबल यानी कि पुनर्जीवित होने वाला स्रोत है, तो इसका वृक्षारोपण किया जा सकता है, इसको आगे बढ़ाया जा सकता है जब इतना उपयोगी है। इसके बीजों के अंदर 70% तक तेल है,
अच्छा,
ठीक। तो जब इस इतना उपयोगी है तो क्यों नहीं इसका संवर्धन किया जाए, संरक्षण किया जाए। पहले तो काम संरक्षण का है, फिर संवर्धन का है। तो इस प्रकार से हमने फिर अध्ययन के बाद एक कार्यशाला फिर 2004 में पिथौरागढ़ में की और उसमें ये निष्कर्ष निकला कि ये सचमुच एक बहुउपयोगी वृक्ष है जो समाज के लिए भी उपयोगी है, पर्यावरण के लिए भी उपयोगी है और उद्योगों के लिए भी उपयोगी है, जिससे कि हमें बहुत से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिल सकेगा।
तो नौटियाल जी, आपने कहा कि ये बड़ा बहुपयोगी है और च्यूरा घी की बात कही, और अब हमें आप अपने साथ कोई प्रोडक्ट लेके आए हैं, च्यूरा से कौन कौन से प्रोडक्ट बनते हैं, उनके क्या फ़ायदे हैं, जो इसका घी है वो अन्य की तुलना में कैसे लाभकारी है।
जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ।
आपके कल्प वृक्ष कहा गया है च्यूरा को, और आप थोड़ा बताएंगे कि आपकी इसके क्या क्या प्रोडक्ट अभी बनते हैं वर्तमान में, जो उपलब्ध हैं और कैसे बनते हैं, उनका क्या लाभ है।
जी हाँ। हाँ, वर्तमान। जी हाँ। तो जैसा मैंने पहले जिक्र किया है आपसे कि जो हमने वर्कशॉप 2004 में, फिर एक वर्कशॉप हमने पिथौरागढ़ में ही 2007 में भी करी, और उससे यही मालूम हुआ कुछ अच्छे स्वयंसेवी संगठन भी थे, वन विभाग के अधिकारी भी थे, डीआरडीओ के अधिकारी भी उस उसमें थे, जिला जिलाधिकारी पिथौरागढ़ उस समय थे द्विवेदी साहब, वो लोग भी थे। तो ये ये निष्कर्ष निकला उसमें कि इनके स, ये सर्वेक्षण का कार्य तो चलता ही रहेगा, इसके संवर्धन का कार्य भी चलता रहेगा। तो इसके बाद प्रोडक्ट डेवलपमेंट, क्या-क्या उत्पाद मात्र घी से ही नहीं अन्य चीज़ों से भी बन सकते हैं, तो उस पर हमने स्वैच्छिक संगठनों से बात करी, जिला प्रशासन से बात करी, और उसके मुख्य सहयोगी तो आप ही हैं, आपकी जो संस्था है निधि, तो आपने भी इस बारे में बहुत प्रशंसनीय कार्य किया है।
जी।
ये कुछ एक संस्था चिया भी है नैनीताल में और कुमाऊं में जो काम कर रही है,
और जिला प्रशासन भी पिथौरा भी
और जिला प्रशासन ने भी उन आपको बहुत सहयोग दिया है। ख़ास तौर पे जो मुझे ज्ञात हुआ है कि जिला प्रशासन ने तो वन विभाग को, चंपावत और पिथौरागढ़ वन प्रभागों को इसके नर्सरी बनाने के लिए काफ़ी प्रोत्साहित किया है और अपने बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम में शायद कुछ फंड्स भी दिए हैं। परंतु उत्पादन के लिए नाबार्ड द्वारा कुछ संस्थाओं को, जिनमें आपकी संस्था भी शामिल है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट के लिए प्रोत्साहित किया है, जिनमें जो घी तो है ही, उसके बाद जो शहद, जो कार्तिक शहद के तौर पर जाना जाता है, जो बहुत, जिसकी बहुत मेडिसिनल वैल्यू है, वो तैयार की। हमारी जो एक चिंता थी कि जो 30% इसमें खली बचती है, उस खली का कैसे औद्योगिक उत्पादन किया जाए, उसका कैसे औद्योगिक उपयोग में लाया जाए, जिससे कि लोगों को रोज़गार मिले, ग्रामीणों को रोज़गार मिले। तो मैं आपको भी बधाई देना चाहता हूँ और धन्यवाद भी देना चाहता हूँ कि ये जो च्यूरा अगरबत्ती आपने विकसित की है, च्यूरा धूप आपने विकसित किया है, या ये हाँ, ये, हाँ, चिया ने ये ये साबुन विकसित किया है, ये एक बहुत अच्छी पहल है और एक बहुत अच्छे संकेत हैं कि इनसे भविष्य में और भी प्रोडक्ट निकलेंगे।
चिया ने है।
परंतु जो इसका क्लाइमेक्स है, जो जो असली चीज़ पे जो हम आना चाहते हैं जिससे कि उत्तराखंड में राजस्व और रोजगार मिले, वो है चॉकलेट का विकल्प। जो कोकोआ, जो हाँ, जो जो कोकोआ बटर है, ये जो लिटरेचर में, साहित्य में देखा गया है, जो रिसर्च आज तक हुई है, तो ये जो घी है, च्यूरा घी, ये जो कोकोआ बटर है जो कि चॉकलेट में बनाने में काम आता है, वो इसी के बराबर बराबरी में है।
चूरा से। हम्म।
और क्योंकि इसमें लाखों, हज़ारों टन, हज़ारों क्विंटल चॉकलेट इंडस्ट्री के लिए चाहिएगी इस प्रकार का वो, तो ये तभी संभव है जब हमारा अधिक से अधिक उत्पादन हो, अधिक से अधिक वृक्षारोपण हो। तो अभी तो मात्र यही उत्पाद बने हैं, परंतु हमारा ये भी मानना है कि ये पारंपरिक तौर पर पूरे कुमाऊं और नेपाल में ये बहुत अच्छी दवाई दो चीज़ों की मानी जाती है चूरा घी। एक तो गठिया के लिए और दूसरा जो एड़ियों में क्रैक हो जाते हैं, सोल क्रैक, कहीं पे घाव हो जाते हैं, तो इसमें जो घाव को भरने की क्षमता है, मतलब जिसे एंटीसेप्टिक बोलते हैं, वो एक बहुत अच्छी बात इसमें आ, आ सकती है।
अच्छा।
तो ये कॉस्मेटिक्स में भी, हाँ अभी तो हाँ अभी तो संस्थाओं ने अभी और कुछ विभागों ने वो नहीं किया है, परंतु तो अनौपचारिक तौर पे ये सिद्ध हो चुका है कि एक बहुत अच्छी क्रीम है घी, घी अपने आप में, और इसका वैल्यू एडिशन हो सकता है, इसके मूल्य वृद्धि की जा सकती है।
इसका घी का अच्छा, नाबार्ड ने कोई ऐसे इसमें कोई काम किया हो, जो जो, जो प्रोडक्ट है, जो चूरा है, तो उसके विकास कैसे हो, इसके जो उत्पाद है वो कैसे ज़्यादा बने, कोई नाबार्ड के काम या राज्य सरकार ने कुछ किया हो, कोई नई पहल की हो इसको?
जी हाँ। नाबार्ड ने तो सबसे सबसे बड़ी चीज़ तो यह है कि नाबार्ड ने ही इसकी पहल करी, इसी को लाइमलाइट में लाए और इसी को प्रचार प्रसारित किया, चाहे वो वर्कशॉप के माध्यम से हो। और ख़ुद अभी हमने, मैंने और एक मेरे साथी हैं कांडपाल जी, जो हमारे साथी रहे हैं नाबार्ड में, वो भी अवकाश प्राप्त हैं, मैं भी अवकाश प्राप्त हूँ, परंतु अब हमने इस पर साहित्य तैयार किया है च्यूरा इंडियन_बटर_ट्री के नाम से। तो एक तो साहित्य का काम किया है, दूसरा नाबार्ड ने सबसे बड़ा काम किया है कि इसका जीआई, जो जियोग्राफिकल इंडिकेटर है, उस भौगोलिक सूचकांक, उसके लिए रजिस्ट्रेशन के लिए प्रेरित किया है, रजिस्ट्रेशन के लिए सहायता दी है
जिला प्रशासन को,
जिला प्रशासन के सहयोग से, पिथौरागढ़ को, तो इसके पेटेंट के लिए, तो जीआई करने के लिए।
शायद पिथौड़ को जीआई करने के लिए।
तो हमें उम्मीद है कि कोई संस्था, किसी संस्था के माध्यम से इसका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, इस पर क्वेरीज चल रही हैं और हमें उम्मीद है कि दो चार महीने में इसका रजिस्ट्रेशन भी हो जाएगा।
अगर जीआई होता है तो इस प्रोडक्ट को क्या कोई लाभ मिलेगा? या यहाँ के जो हमारे किसान भाई हैं जो जो इसमें काम करेंगे, इसको फैलाएंगे, इसको इसकी खेती करेंगे, तो आफ्टर जीआई तो कैसे इसका वैल्यू बढ़ेगी, कुछ ऐसा अनुमान है?
जी हाँ। जी हाँ। हाँ, एक तो इसकी गुणवत्ता की वजह से ही, क्योंकि ये सारा का सारा ऑर्गेनिक है। जो भी एक प्रोडक्ट बनेगा, चाहे वो घी है, चाहे खली है, चाहे इसके बाद जो नए प्रोडक्ट बनते हैं, चाहे वो साबुन है, चाहे वो अगरबत्ती है, चाहे क्रीम है, चाहे वो और भी उत्पाद बनते हैं, तो एक तो वो प्योर ऑर्गेनिक होंगे। और अगर उत्पाद उनके अलावा अगर ये घी भी अगर है तो हम इसे घी नहीं मोने बोलेंगे, कल इसका नाम हर्ब, हर्बल घी हो जाएगा। तो वही अपने आप में एक मूल्य वृद्धि इसकी करेगा। और जब इसका प्रचार प्रसार होगा तो सचमुच किसानों को इसको, इसके वृक्षारोपण की प्रेरणा मिलेगी। अधिक से अधिक वृक्ष, चाहे वो वन पंचायत हैं, चाहे वो रिजर्व फॉरेस्ट हैं, चाहे वो बंजर भूमि है, चाहे वो उनकी अपनी काश्त की ज़मीन है, अपने खेतों में लगाएंगे, जैसे कि हम आम, अमरूद या सेब लगाते हैं, तो अधिक से अधिक पैदावार होगी और अधिक से अधिक इनकम होगी। जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये है कि इसका हर पहलू यहाँ के रोज़गार से जुड़ा हुआ है।
अच्छा।
अगर इसकी नर्सरी पैदा होती है तो उसमें भी रोज़गार मिलेगा ग्रामीणों को। इस अगर इसका वृक्षारोपण होता है तो गड्ढे खोदने से लेकर के उसके सिंचाई तक, उसकी देखभाल तक रोज़गार मिलेगा। और जब ये फल देना शुरू कर देगा लगभग सात आठ साल के बाद, तो उसमें भी रोज़गार मिलेगा। फूलों से जो शहद निकलेगा उससे भी रोज़गार मिलेगा। और जो तेल घानियाँ लगेंगी, जो तेल घानियाँ, हमारा विश्वास है कि कम से कम 500 हेक्टेयर पे एक तेल घानी पूरे वर्ष भर चल सकती है, उससे इतना उत्पादन होगा। तो एक दीर्घकालीन योजना है ये, हमारा एक विजन है, नाबार्ड का भी विजन है, हमारा व्यक्तिगत भी विजन है कि ये आने वाले समय में अगर हम इसका बृहद वृक्षारोपण करते हैं तो हर स्टेज पे इससे ग्रामीणों को रोजगार मिलता रहेगा।
च्यूरा जो जहाँ उगता है वहाँ की आर्थिकी का एक अच्छा माध्यम है, पूरी इकोनॉमी च्यूरा पे डिपेंड है।
जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ।
और जिला प्रशासन ने भी कुछ आ, कुछ पहल की है, तो किस तरह की पहल है और कैसे इस प्रोडक्ट को वो आगे बढ़ाना चाहती है, जैसे जीआई के लिए आपने बात की, जीआई के लिए उन्होंने आगे बात को बढ़ाई, और और क्या क्या संभावनाएँ हैं मेन, क्योंकि इतनी बात आई कि अब ये घाटी क्षेत्र में है, केवल पिथौड़ और इन कुछ जगहों पे है, और कैसे क्या संभावनाएँ हैं और सरकार को या और संस्थाओं को क्या प्रयास करने चाहिए कि पूरे उत्तराखंड में इसकी इसके पेड़ लगे, कोई ऐसा कोई प्लान हो, कोई ऐसा विजन हो, वो रखेंगे आप कि लोग उसमें कम कर सकें।
जी हाँ। जी हाँ जी हाँ। हमें सूचना जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ। बहुत सुंदर। जी हाँ। हाँ हाँ बहुत सुंदर। बहुत अच्छा प्रश्न है आपका कि वाकई में इसको व्यापक रूप से कैसे प्रचारित प्रसारित किया जाए। और सबसे अच्छी बात तो यह है कि आपके ख़ास तौर पे पिथौरागढ़ के जिला प्रशासन ने और चंपावत के जिला प्रशासन ने इसको बड़ी गंभीरता से लिया है। और जैसा मैंने पहले भी कहा है कि उन्होंने प्रेरित किया है वन विभाग को। इससे पहले भी जो हमारे एफआरडीसी और चीफ सेक्रेटरी रहे हैं डॉक्टर तोलिया साहब, उन्होंने भी इसको प्रेरित किया था सन 2007-8 में वन विभाग को कि centre of excellence Champawat one विभाग को, वन प्रभाग को और पिथौरागढ़ वन प्रभाग को सेंटर ऑफ एक्सेलेंस च्यूरा के नाम से उसको स्थापित किया था।
जी
और तब ही से उन्होंने इसकी नर्सरी बनानी शुरू करी। तो जहाँ तक मुझे सूचना प्राप्त हुई है कि दोनों जनपदों में लगभग बीस हज़ार प्रतिवर्ष, बीस हज़ार पौध, बीस हज़ार नर्सरी प्रतिवर्ष वो पैदा करते हैं, नंबर एक। और इसी प्रकार से कुछ स्वैच्छिक संगठन भी कुछ पैदा कर रहे हैं और कुछ के लिए हमारा सुझाव है कि वो इसकी नर्सरी, इसके पौधालय स्थापित करने की के प्रयास करें। एक जो मुझे डॉक्टर साहब पांडे जी आपसे ये निवेदन है, जो चिंता का विषय है, वो ये है कि जो हमारा पंचेश्वर बांध बन रहा है उसमें उसी घाटी में ये च्यूरा के अधिकांश वृक्ष हैं।
प्रस्तावित है जी।
वो पंचेश्वर बांध बनने के बाद इनका विलुप्त होने का बहुत बड़ा खतरा है। तो आज हमें ये सोचना होगा कि हम इसको कैसे कुमाऊं के जनपदों में स्थापित कर सकें, फैला सकें, और कैसे उसको कुमाऊं से बाहर, क्योंकि ये अभी गढ़वाल के जनपदों में नहीं है और इसमें गढ़वाल के जनपदों के लिए प्रासंगिकता बनती है, तो उनको इस के वृक्षारोपण को हम गढ़वाल के अन्य जनपदों में भी, पर्वतीय जनपदों में भी करें इस वृक्ष, इसके वृक्षारोपण को।
तो कुछ ऐसा है प्लान जिससे कि पूरे गढ़वाल में आ सके, घाटी में आ सके?
जी हाँ,
भाई लास्ट क्वेश्चन है फिर, क्योंकि आ,
जी हाँ, हाँ, हमारा तो यही सुझाव है, क्योंकि ये कार्य तो सरकार को और समाज को करना है, परंतु हमारा ये कहना है कि प्रतिवर्ष हमें एक टारगेट फिक्स करना होगा कि कम से कम दस हज़ार वृक्ष च्यूरा के, इंडियन_बटर_ट्री के प्रति जनपद लगाए जाएं और दस वर्षों तक लगाए जाएं, क्योंकि वृक्षारोपण तो किसी भी प्रजाति का होना ही है, वो तो एक आवश्यक वह है प्राविधान है। तो क्यों नहीं इसी च्यूरा वृक्ष जो कि कल्पतरु के नाम से जाना जाता है, जिसमें रोजगार की और संसाधनों की इतनी संभावनाएं हैं, तो क्यों नहीं इसको 10 वर्षों की एक दीर्घकालीन योजना बनाई जाए, जिससे रोजगार भी मिलेगा, उत्पादन भी होगा, पलायन भी रुकेगा और भविष्य में इसके कई उत्पाद भी बनेंगे। तो हमारा ये कहना है कि 10 जनपदों में 10-10 हज़ार के, यानी कि प्रतिवर्ष च्यूरा के 1 लाख वृक्षों का वृक्षारोपण किया जाना चाहिए और 10 वर्षों तक 10 लाख वृक्षों का वृक्षारोपण किया जाना चाहिए। तब जाकर के हमारे पास लगभग 6 लाख वृक्ष जिंदा रहेंगे। और ये प्रक्रिया जब एक बार शुरू हो गई तो आगामी वर्षों में भी चलती रहेगी। इस पे बहुत सारी अच्छी रिसर्च हो रही है। अब इस तो एफआरआई ने इस पर टिश्यू कल्चर का काम भी कर दिया है।
अच्छा।
इसके संवर्धन की बहुत समस्या, वो बहुत संभावनाएं हैं। पहले जो चूरा का पेड़ फल छोटा होता था, हो सकता है कि आने वाले समय में विज्ञान और तकनीकी की मदद से वो बड़ा हो जाए। तो इसमें संभावनाएं ही संभावनाएं हैं। हमारा तो ये निवेदन है सरकार से भी, समाज से भी और जो नीति निर्धारक हैं कि वो इस पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि ये बहुत हार्डी जिसे बोलते हैं, ये बहुत सक्षम पौधा है जो कठोर से कठोर चट्टानों में भी पैदा होता है, गर्म से गर्म घाटियों में भी पैदा होता है और बहुत दीर्घजीवी है, सौ साल तक जिंदा रहता है, सौ साल से भी अधिक। तो मेरा तो यही आप लोगों से निवेदन है कि हम इस कार्य को आगे बढ़ाएं और आपको भी धन्यवाद देता हूं कि इस कार्य को आगे बढ़ाएं और ख़ास तौर पे दूरदर्शन का, क्योंकि ये सबसे सशक्त माध्यम है समाज के बीच में ये संदेश पहुंचाने का कि हमारी जो गौण वन उपज है उनको किस प्रकार से हम उनकी खेती कर सकें।
धन्यवाद नौटियाल जी, आपने बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी दी। एक नया विषय तो हमारे किसान भाई इसको देख रहे हैं या देखेंगे, उनके वो खेती करें, क्योंकि एक कल्पवृक्ष है, इसका हर चीज़ यूज होता है, इसका पत्ता, इसकी लकड़ी, इसके बीज, इसका फल, इसका फूल। और लोग आएँ, हम आह्वान करते हैं दूरदर्शन दूरदर्शन की ओर से कि इसकी लोग अपने क्षेत्र में इसके वृक्षारोपण करें और धरती को हरा भरा बनाएं और अपनी आर्थिक स्थिति को भी मजबूत करें। धन्यवाद।